ममता सरकार और CBI की बीच छुड़ी जंग की बीच देश की सियासत गर्मा कई है एक तरफ ममता बेनरजी का केमर सरकार के खिलाफ कोलकाता में आज दूसरी दिन धर्णा जारी है तो वहीं ममता सरकार के खिलाफ S.C. में दार CBI की याचिका पर सुनभाई है वहीं इस बीच ममता बेनरजी ने आठ फरवरी तक धर्णा जारी रखने का एलान किया है तो दो तस्वीर आपके सामने हैं ममता बेनरजी ने आठ फरवरी तक धर्णा जारी रखने का एलान किया है इस बीच आज सुप्रीम कोट में एहम सुनभाई होने वाली है साड़े दस बजे ये सुनवाई होगी जिसमें CBI ने याचिकादार की है और मांहानी के मामले को लेकर याचिकादार की गई है जिसमें रश्चिमगाल की चीप सेकेट्री इसके लावा कोलकाता के पुलिस कमिशनर का नाम इसमें शामिल है रविवार शाम से जारी मंताबेनरजी का धर्णा आज तीसरे दिन भी कोलकाता में जारी है मंताबρείनरजी ने एलान किया है कि CBI के खिलाफ उनका धर्णा आठ फरवरी तक जारी रहेगा इस बीच ममताब अनर्जी के समर्थन मेव विपक्शी दल की कई नितां की निताओं का कोलकता पहुँचना जारी है रभिवार को अरज्ड को अर्जयडी ने तर तत के स्वा तव कोलकता पहुचे और ममताब погaben गर्जी के मंच पर जाकर समर्थन लाब जीम इसके लावा खैसरा क्वार जिकाशाब। फारप पत्रों जिकाशाब। जंदोहुनायुडी जिकाशाब। अर्विन के जिरिवा जिकाशाब। जो उदर में फोस्तित थे इविएनिशन के लिए प्रफित जिया रहता है। उन्हें हम लोगों साथ पात्टिया है। वो लोगों भी बैट के प्रैंडिंग करना है, जो भी प्रैंडिंग होगा एक साथ में एक साथ में आपको करेंगे, आमनोग साथे पर पते हैं तो मोडी को पगाना है, वान पॉइस पर दूब है, कि मुझे गर्भ है, कि मंका जी ने जो ख़दा मुझाने का का था आठी हो कर दूब होता है, जमार के पूरी कल्के मुझे, यह प्रीकल कौशलर समें है, यह नकराज का जी तो है, नेगीटिव पोलिटिक्स है, और प्रैंडिंग कंडी सिरक प्रज़िया, तो हम परें हुद सभी होगा लेकिन आप परें होगा लेकिन अम उनको एक छीज कहना कहाए पस्ची मंगाल के मुकमंतरी ममताव एनरजी के अंसन के मद्दे नजर सुरक्षा का कड़ा बेवस्ता किया गिया है इस वक्त हम मौझूद हैं ठीक हुई पर जहां पर ममताव एनरजी अंसन पर बैठी हुई है धर्मतला पर और यहां पर देख सकते हैं कि किस तरीके की सुरक्षा की बेवस्ता है कुलकाता पुलिस के जवान और वेजबंगल पुलिस के जवान यहां पर मौके पर दनात है फिलाल सुबा का वक्त है और यहां पर कुलकाता पुलिस के जो अला अधिकारी हैं वो अपने जवानों को यहां पर ब्रीफिंग दे रहे हैं और साथ में आप देख सकते हैं तस्वीरों में कि कई IPS अफसर वी यहां पर लगातार मौजूद है बताए यह जा रहा है कि 1000 से ज़्यादा जवान पुलकाता पुलिस और वेश्मेंट पुलिस के जवान इस पूरे इलाके में आसपास यहां पर तैनात हैं और उनकी पैनी नजर है हर किसी पर उनकी नजर है और जैसे किसी पर उन्हें शक होता है उन्हें रोक कर तुरंट चेक किया जाता है फिलाल जो है ममता बेनर्जी का अंसन ममता ने कहा है कि उनका अंसन यह आठ तारिए तक जारी रहेगा लेकिन सुप्रीम कोट और हाइए कोट दोनों में आज सुनवाई होनी है तो बहुत कुछ निर्वर करता है आज सुप्रीम कोट में जो सुनवाई होगी उस पर निर्वर करता है ममता बेनरजी का जो यह अंसन यह कब तक जारी रहेगा उसके टरीके से म fact दूसरे यह समर्थन मिल रहा है बार बार ममता पेनर जी अपने स्टेथ से अपने कारकरताओं से अपील कर रही है कि यह जो कि इसको पलिटिकल रेली ना वना है एग और उन्हें जोंग है तो फिलाल आप देखना होगा कि सुप्रीम कोट इस पर क्या रुख अपनाता है हाई कोट में भी सुनवाई है इस पुनर रामले में तो बहुत कुछ कि सुप्रीम कोट और हाई कोट पर आज की ममता की रैली पर ममताब एनर्जी के समर्टक पूरी रात धर्ना स्तल पर डटे रहें इस वक्त मैं आपको सीधी तस्मूरी दिखा रहा हूँ ममताब एनर्जी के समर्टकों की आप देख सकते हैं किस कदर जो है ममताब एनर्जी के जो समर्टक हैं वो हातों में जंडा और पोस्टर लेकर पूरी रात खुले आसमान की नीचे डटे रहे सर्दी का मौसम है लिहाजा यहाँ पर ठंड भी है और अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर चाय भी है तो अभी फिलाल जो कारे करता है पार्टी के जो कैडर है वो चाय की श उसका यहाँ के जो करेकरता है वो यहाँ के अकबारों में उसका समाचार को यहाँ पर पढ़ रहे हैं तो लोगों 36 गंटे से जादा हो गया है ममता बेनर जी का अंसन लगतार यहाँ पर जारी है सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होनी है हाई कोर्ट में सुनवाई होनी है पूरे मसले पर CBI ने जो याची का सुप्रीम कोर्ट में दायर किया उस पर सुनवाई होनी है बहुत कुछ निरुपर करेगा आज के सुप्रीम कोर्ट के सुनवाई पर इस अंसन को लेकर बहराल जो उत्साह है वो पाटी कार करताओं में लगातार बना हुआ है और पूरी र स्टेज के बगल में ही आप देख सकते हैं यह वी वी आईपी इंट्री है यानि जितने भी अब बड़े अड्मिस्ट्रेटिव के जो पदादिकारी है जो यहां अंसन स्थल पर पहुंचेंगा और साथी साथ जो उनके सरकार में उनके सुवे में मंत्री हैं और जो एमेले से तस्वीरों में किस तरीके से इस जो वी वी श पी का जो एंट्री गेट है यहां पर किस तरीके से यहां पर सुरक्चाघिका के इंतिजाम है दूसरी तरह आपको दिखाना चाहूंगा आप यहां पर देख सकते ह इस पूरे चौक को यहां पर कॉलकाटा पुलिस ने यहां पर सील कर दिया है तो आप देख सकते हैं तो फिलाल मता के अंसन को देखते हुए सुरक्षा के कड़े इंतिजाम कॉलकाटा पुलिस और पश्चिमंगल पुलिस ने किये हुए है सुप्रीम कोट आज उस शार्दा घुटाले में कोलकाता के पुलिस कमिश्णर राजीव कुमार से पुष्टाच से सीब्याई की अधिकारियों को रोकने और उन्हें हिरासत मिले जाने के मामले में सुनवाई करेगी को पुष्टाच के लिए पहुचे सीब्याई की अधिकारी को लिया करने के बहुठ लगाय है जिस पर कौट ने सीब्याई को धरोसा दिया कि अगर कोलकाता पुलिस कमिश्णर ने आनून तोड़ा है तो सकत कारवाई की जाएगी आज इस मामले की चीफ जस्टिस रंजन गोगोई की अगवाई में तीन जजों की बेंच सुनबाई करेगी गोलकता में हुई कारवाई और धरने की गून संसद में भी साफ सुनाई थी और टीमसी के साथ खड़े कई विपक्षी दलों ने इस मुद्धे पर सीधे मोधी सरकार को निशाने बर लिया और टीमसी के सांसदों ने लोगसभा की कारवाई शुरू होते ही सीबियाई की कारवाई के विरोध में बीजेपी के खलाफ नारेबाजी शुरू कर दी अंगामे की वज़े से कारवाही को थोड़ी देर के लिए रोकना पड़ा इसके बाद जब दोबारा कारवाही शुरू हुई तो टीमसी सांसद शौगत राय ने मोधी सरकार पर सीबियाई के दुरूपयोग कारोप लगाया लगे हाथ कॉंग्रेस ने भी इस मुद्धे पर टीमसी का साथ देते हुए केंद्र सरकार पर जोरदार हमला बोला तो भहीं बीजू जनता दल भी सीबियाई की कारवाई के विरोध में ममता सरकार के साथ खड़ा नज़र आया इतना है नहीं समाजवादी पार्टी आरजडी और एंसीपी के सांसदों ने भी ममता सरकार का पूरजोर समर्थन किया लेकिन सीपीएम ने शार्दा चित्वन गुठाले के आरोपियों पर कारवाई की बांग और चार साल तक सीवियाई के कारवाई ना करने पर सवाल उठाते हुए केंद्र के साथ ममता सरकार को भी आड़े हाथ लिया विपक्ष का हमला बढ़ता देख सरकार की तरफ से ग्रह मंतरी राजनात सिंग ने मोर्चा संबाला उधर राज्यसभा में भी कारवाई शुरू होते ही टीमसी सांसदों ने सीबी आई की कारवाई के विरोध में हंगामा किया जिसकी वज़े से कारवाई को मंगलवार तक के लिए रोक दिया गया लेकिन पश्चिम मंगाल से शुरू हुआ सियासी घमासान थमने की बजाए और बढ़ गया ममता सरकार और सीबी आई के जगड़े के बहाने विपक्ष ने एक बार फिर बीजेपी के खिलाफ एक जुटता दिखाई पूरा विपक्ष इस तरह की ताकतों को हराने के लिए एक जुट है जबकि दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल ने देश की जनता से ममता का साथ देने की अपील की अखिलेश यादव भी केंद्र सरकार के खिलाफ ममता के साथ खड़े नजर आए अलकि विपक्ष की एक जुटता से बेफिक्र बीजेपी ने ममता बैनर जी की भूमिका पर ही सवाल खड़े कर दिये ममता जी के व्यवधान की वजह से ना सिर्फ फेडरल धाचे को सम्विधानिक धाचे को चोट पहुँची है बलकि राश्ट स्तब्द है कि लिट्रेरों के साथ अब दीदी ने अपना समर्थन दिया है और सीबी आई की मंचा पर सवाल खड़े की ऐसा कभी नहीं हुआ कि बिना पूछे बिना अनुमती दिये बिना बताए आप संडे को शाम को एक टीम पहुँच जाती है पुलीस कमिशनर की खड़े आपको शायद ये मालूम नहीं और लोगों तथे मालूम नहीं कि उच्चे नियायले का आंतरिक आदेश है जो कई महीनों से चल रहा है कि कलगत्ता पुलीस के अफसरों को इस प्रकार से पूछटाश नहीं की जा सकती है जबकि आम आदमी पार्टी ने पीएम पर पक्षपात करने का आरोप लगाया नाशनल गॉंफरेंस ने इस सारी उठापटक को केंदर का ताना शाही रवया करार दिया लेकिन बीजेपी ने साफ कर दिया कि सीबी आई की कारवाई से सरकार का कुछ लेना देना नहीं हम अब इसके उपर टिपड़ी कुछ भी नहीं करेंगे क्योंकि यह सुप्रेम कोट के बीच का मसला है मर्यादा टूटी है एक जो संघी धाचा है उसकी विवस्था में बहुत बड़ा ब्रेक आया है सीबी आई के मुद्दे पर पश्चिम मंगाल सरकार से टकराव के बीच बीजेपी ममता बैनर जी के खलाफ चुनाव आयोग भी पहुंच रही बीजेपी का आरोप है कि ममता सरकार राज्य में बीजेपी निताओं की रैलियों को रोक रही जिसकी शिकायत करने बीजेपी का प्रतिनिदि मंडल चुनाव आयोग पहुंचा बीजेपी ने चुनाव आयोग से मिलकर लोकसभा चुनाव से पहले पश्चिम बंगाल में हालात दुरुस्त करने की मांग की हमने चुनाव आयोग से मांग की है कि स्वतंत्र निश्पक्ष और भैमुक माहौल में पश्चिम बंगाल में लोकसभा के चुनाव हों जो अधिकारी पिर्मूल कांग्रेस के कारकरता की तरह भूमिका निभा रहे हैं इससे पहले भी बीजेपी सियासी हिंसा के मामले में टीमसी पर हमला वर रही है शारदा चिटफंड मामले में कॉंग्रेस का केंद्री नितृत्व भले ही ममता बैनर जी के साथ खड़ा है रहा है लेकिन मंगल के काउंगरेस सांसर अधीर रंजन ने पाटी से अलग लाइन लेते हुए पस्टिम कॉंग्रेस पार्टी की और से हम लोग किया था और यह जाज होना चाहिए और दोशी को निकलना चाहिए